Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन कौन सी सूचनाएं हैं। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए है जो विद्यार्थी बिहार शिक्षक बहाली की तैयारी कर रहे हैं। वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बीपीएससी के द्वारा जो सिलेबस तैयार किया गया था, जो परीक्षा का कार्यक्रम है, जो प्रश्न पत्र का प्रारूप है, उसके हिसाब से इसमें पच्चीस सौ से ज़्यादा वैकल्पिक प्रश्न दिए हुए हैं और इनकी सभी प्रश्नों की व्याख्या भी दी गई। इस पुस्तक में क्वेश्चन आंसर के साथ साथ में बहुत सारा जो डिस्क्रिप्टिव study material है वो भी दिया हुआ है, जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बिहार का ये जनरल नॉलेज है, बहुत सारा ये दिया दिया हुआ है। सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक मिल जाएगी और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने DRISCRIPTION बॉक्स में दे दिया, वहाँ पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। बिहार शिक्षक बहाली की और भी बहुत सारी पुस्तकें आती हैं, जैसे SAMANYA ADHYAYAN की पुस्तक है, ये स्टडी गाइड है और यहाँ पर ये भाषा की पुस्तक है। इन पुस्तकों की लिंक भी DRISCRIPTION में उपलब्ध है। आज के समाचार पत्रों में सबसे पहली जो सूचना है वो है शिक्षा सेवा चयन आयोग की। लिखा, शिक्षा सेवा चयन आयोग का पता नहीं, जहां की तहां अटक गई हैं भर्तियां। प्रदेश भर में टीजीटी के सोलह हजार सात सौ पचास और पीजीटी के पच्चीस सौ बाईस पद खाली हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर के एक हजार सत्रह पदों पर एक साल से भर्ती का इंतजार है। प्रदेश सरकार की मंगलवार को हुई कैबिनेट की बैठक से आस लगाए बैठे अभ्यर्थियों को कोई राहत नहीं मिली है। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन का प्रस्ताव पारित न होने से अभ्यर्थियों के सामने सबसे बड़ा सवाल यह है कि साल भर से लंबित भर्तियों का अब क्या। वहीं पर प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधिमंडल प्रयागराज की तरफ से एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है, जिसमें यही बात की गई है कि जब नए आयोग के गठन में इतनी देरी हो रही है तो इसी पोर्टल खोल करके फिर से पदों को मंगवाया जाए, पदों की संख्या जोड़ करके जल्द से जल्द परीक्षा करवाई। साथ में एक और मांग की गई है, लोक सेवा आयोग की सभी भर्तियों में ईडब्ल्यूएस वर्ग, समान वर्ग के अभ्यर्थियों को अन्य वर्गों के तरीके से आयु सीमा में छूट मिले। लिखा है, प्रतियोगी छात्रों को मानसिक उत्पीड़न हो रहा है, जबकि अन्य राज्यों में छूट मिली है। योगी सरकार जीरो टॉलरेंस नीति की बात करते हुए अभी तक शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन न होने से प्रतियोगी छात्रों में नाराजगी है। जल्द से जल्द आयोग का गठन हो, पंचवर्षीय योजना न बने, शीतला प्रसाद हो। वहीं पर जानकारी निकल करके आ रही है कि अगली मीटिंग में नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का जो ड्राफ्ट है वो पेश किया जा सकता है। और यहाँ लिखा कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का प्रस्ताव कैबिनेट में पारित नहीं हो सका। सूत्रों का कहना है कि मुख्यमंत्री ने कैबिनेट बैठक में प्रस्ताव पेश होने पर उसे अगली बैठक में रखने के निर्देश दिए हैं। तो ये प्रस्ताव तो पेश किया गया था, लेकिन मुख्यमंत्री की तरफ से ये कहा गया अब इसको अगली बैठक में दीजिए। सूत्रों के हवाले से जानकारी ये मिल रही है कि अगली मंगलवार को बैठक हो सकती है और उसमें अनुमोदन मिल सकता है। होमगार्ड कमांडेंट मनीष दुबे की मुश्किलें बढ़ गई हैं। लिखा हुआ है कि होमगार्ड कमांडेंट मनीष दुबे पर दर्ज होगा मुकदमा। ज्योति मौर्य केस में निलंबन और जांच की भी सिफारिश की गई है। एसडीएम ज्योति मौर्य और होमगार्ड कमांडेंट मनीष दुबे प्रकरण की जांच report DG home guard BK Maurya ने शासन को भेज दी है। रिपोर्ट में मनीष दुबे को निलंबित करने के साथ केस दर्ज कर विवेचना करने की सिफारिश की गई है। DIG home guard Prayagraj range Santosh Kumar की जांच में सामने आया है कि मनीष दुबे मोबाइल पर ज्योति मौर्य से उनके पति आलोक को रास्ते से हटाने की बात कर रहे हैं, जिसकी पुलिस जांच होना जरूरी है। जब मनीष से इस बारे में पूछताछ की गई तो उन्होंने कहा कि आलोक से तलाक की बात कह रहे थे। पत्नी को दहेज के लिए प्रताड़ित करने व महिला होमगार्ड के यौन शोषण का भी आरोप लगा है। जांच में यह भी सामने आया है कि दो हज़ार इक्कीस में मनीष ने लखनऊ की एक युवती से अलीगंज स्थित आर्य समाज मंदिर में शादी की थी और कुछ दिन बाद ही उसे अस्सी लाख रुपए दहेज लाने के लिए प्रताड़ित करने लगे।
उनकी पत्नी ने अपने बयान में इसकी पुष्टि की। एक और मामला है कि अमरोहा में तैनाती के दौरान मनीष पर एक महिला का होमगार्ड के यौन शोषण का भी आरोप है। नीचे लिखा है कि महिला होमगार्ड ने बयान दिया कि उसके विरोध पर मनीष ने उसे नौकरी से निकलवा दिया। जांच के दौरान पीसीएस ज्योति मौर्य ने खुद पेश होने की बजाय लिखित बयान में उन्होंने खुद को निर्दोष करार दिया है और उनका कहना है कि पति से विवाद चल रहा है, मामला कोर्ट में। ब्रजभूषण सिंह भी नपेंगे। यहाँ पर लिखा है कि चल सकता है मुकदमा। दिल्ली पुलिस ने अब तक की जांच के आधार पर दायर आरोप पत्र में पीसीएस कट ऑफ अंक जारी, देर रात तक डाउनलोड नहीं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने मंगलवार शाम पीसीएस 2022 की प्रारंभिक परीक्षा के कट ऑफ अंक और अभ्यर्थियों के प्राप्तांक जारी तो कर दिए, लेकिन तकनीकी गड़बड़ी के कारण अभ्यर्थी देर रात तक कट ऑफ अंक व प्राप्तांक डाउनलोड नहीं कर सके। यूपीपीएससी की ओर से पीसीएस 2022 की प्रारंभिक परीक्षा के कट ऑफ अंक एवं अभ्यर्थियों के प्राप्तांक के साथ में यह सूचना भी जारी की कि यह 11 से 17 जुलाई तक आयोग की वेबसाइट पर अभ्यर्थियों के अवलोकनार्थ उपलब्ध है। आयोग के सचिव देवी प्रसाद पाल की ओर से कहा गया कि अभ्यर्थी वेबसाइट पर प्रदर्शित फॉर्मेट पर वांछित सूचनाओं को भरने के बाद प्राप्तांक प्राप्त कर सकते हैं। बीएड में प्रवेश के लिए काउंसलिंग प्रक्रिया अगस्त से शुरू होगी। बीएड प्रवेश के लिए काउंसलिंग प्रक्रिया अगस्त में शुरू होगी। बीयू प्रशासन ने सभी विश्वविद्यालय से अंतिम वर्ष की परीक्षाओं और परिणामों की सूचना एकत्रित कर रहा है और परिणाम घोषित होने के बाद तारीख की घोषणा कर दी जाएगी। डीएलएड में फिर से एडमिशन हो गए हैं। डीएलएड कॉलेजों में प्रशिक्षण। अच्छा, ये जितनी भी सूचनाएं सब सारी सारी मैंने कल आपको दे दी थी कल रात तक, और चूंकि ये सुबह का वीडियो है और सुबह की वीडियो में समाचार पत्रों की सूचनाएं होती हैं, इसलिए इनको दोबारा रखना पड़ रहा है। और यहाँ पर लिखा कि डीएलएड कॉलेजों में प्रशिक्षण सत्र 2023 में दाखिले के लिए ऑनलाइन पंजीकरण की तिथि 27 जुलाई तक बढ़ा दी गई है। शासन की मंजूरी के बाद परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने बढ़ी तिथियों का मंगलवार को ऐलान कर दिया। एसएससी सीजीएल 2023 परीक्षा 14 तारीख से शुरू हो रही है। मंगलवार को कर्मचारी चयन आयोग ने परीक्षा की समय सारणी जारी कर दी है। उत्तर प्रदेश और बिहार से छह लाख इकसठ हजार एक सौ छप्पन अभ्यर्थियों ने परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन करवा लिया है। अगली जो सूचना है वो टीजीटी और पीजीटी काउंसलिंग की है। लिखा है कि प्रदेश के सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में चयन के बावजूद कार्यभार न ग्रहण करने के कारण रिक्त रह गए प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी 2016 सामाजिक विज्ञान के 145 पदों में निन्यानवे पद खाली रह गए। वेटिंग के ये पद हैं 145 और वेटिंग के पदों की जो सूची जारी की गई थी उसमें भी निन्यानवे पद खाली रह गए हैं। शिक्षा निदेशालय के गेस्ट हाउस में चल रही प्रतीक्षा सूची की काउंसलिंग के दूसरे दिन सामाजिक विज्ञान के रिक्त 145 पदों के लिए 114 अभ्यर्थियों को बुलाया गया था, लेकिन छियालीस अभ्यर्थी ही उपस्थित हुए थे, अड़सठ अभ्यर्थी गैर हाजिर रह गए। वहीं पर बयान भी है, लिखा कि रामचेत ने बताया कि काउंसलिंग के बावजूद जो पद रिक्त रह जाएंगे उन्हें अगली भर्ती में जोड़ने के लिए संस्तुत की जाएगी। बुधवार को Sanskrit, उर्दू, संगीत वादन, कृषि, शारीरिक शिक्षा विषयों की काउंसलिंग होगी। Sanskrit में अनारक्षित वर्ग में छत्तीस, ओबीसी में बारह, एससी में तेरह पद, उर्दू में अनारक्षित एक और ओबीसी के चार पद, संगीत वादन में ओबीसी के तीन, कृषि में अनारक्षित दो और ओबीसी के चार व एससी के तीन, जबकि शारीरिक शिक्षा में अनारक्षित चौदह, ओबीसी तीन व एससी के तीन पद रिक्त। तेईस पदों पर इंटरव्यू की तारीख घोषित कर दी गई है। लोक सेवा आयोग ने चिकित्सा शिक्षा विभाग के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के तेईस पदों पर साक्षात्कार की तिथियां घोषित कर दी हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर स्टैटिस्टिक्स and demography obs and gynae विभाग के तीन, जबकि assistant professor obs and gynae के पांच पदों पर बीस और इक्कीस जुलाई को साक्षात्कार होंगे। सुल्तानपुर से शिक्षक भर्ती आई है कस्तूरबा गांधी विद्यालयों की, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। संविदा की भर्ती है और भी बहुत सारे जिलों से ये वैकेंसी निकली है। रोज समाचार पत्रों के माध्यम से कभी एक जिला, कभी दो जिला, कभी तीन जिला की वैकेंसी निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं जिन पदों पर वैकेंसी निकली है, एक गणित विषय है, एक विज्ञान विषय है, पूर्णकालिका शिक्षिका की है। कस्तूरबा गांधी विद्यालयों में केवल महिला अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकती हैं। पूर्णकालिका शिक्षिका के यहाँ पर देख सकते हैं सामाजिक विषय, अंशकालिक शिक्षिका कंप्यूटर, अंशकालिक शिक्षिका शारीरिक शिक्षा। तो इन पदों पर ये वैकेंसी निकली, इनका वेतन भी यहाँ पर लिखा हुआ है। तो जो पूर्णकालिक शिक्षिका हैं उनका जो वेतन है वो बाईस हज़ार रुपये है और जो अंशकालिक शिक्षिका है उनका वेतन अंठानवे सौ रुपये है। ये मानदेय है। लास्ट लास्ट डेट याद रखिएगा, छब्बीस जुलाई के पहले पहले आप लोगों को आवेदन करना है। नीचे यहाँ पर ये ऊपर भी योग्यता लिखी हुई है, नीचे भी योग्यताएं वगैरह बहुत सारी जानकारियां लिखी हुई हैं, तो इसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। वैसे ये मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, आप लोग वहाँ पर जाकर के देख सकते हैं। और अधिक जानकारी आपको सुल्तानपुर की वेबसाइट पर मिल जाएगी, Sultanpur dot N I C dot in. एक करोड़ रिक्त पदों को तत्काल भरने की घोषणा की जाए, ये मांग की है युवा मंच के पदाधिकारियों ने। लिखा, युवा मंच के पदाधिकारियों ने सलोरी, छोटा बगाड़ा, अल्लाहपुर आदि डेलीगेसियों में छात्रों से संवाद कर रोजगार के सवाल पर पंद्रह जुलाई को कॉन्स्टिट्यूशन क्लब नई दिल्ली में संयुक्त युवा मोर्चा के बैनर तले आयोजित राष्ट्रीय अधिवेशन को सफल बनाने की बात पर बल दिया है। वहीं पर भारत के जो एक सौ तेरह छात्र संगठन है, इन्होंने एक मोर्चा बनाया है, संयुक्त युवा मोर्चा। इसका राष्ट्रीय अधिवेशन है पंद्रह जुलाई को कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ इंडिया नई दिल्ली में ये राष्ट्रीय अधिवेशन हो रहा है। यहाँ पर ये कॉन्टैक्ट नंबर है, जो भी विद्यार्थी वगैरह हो यहाँ पर जा सकते। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दिया करें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें, और जिन छात्रों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन ना किया हो तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल में भी बहुत सारी महत्वपूर्ण सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।